महाराष्ट्र में नया सियासी संकट सामने आ रहा है। विधान परिषद के चुनाव में क्रॉस वोटिंग का फायदा सीधे सीधे भाजपा को हुआ और इसके साथ ही शिवसेना के साथ ही महाविकास अघाड़ी के विधायकों की बगावत भी खुलकर सामने आ गई है। मुंबई से लेकर दिल्ली तक हड़कंप मचा हुआ है और बैठकों का दौर चल रहा है। इसी के बीच हर किसी के जहन में एक ही सवाल है कि क्या उद्धव ठाकरे की सरकार गिर जाएगी? इसके लिए महाराष्ट्र विधानसभा का गणित समझना जरूरी है। महाराष्ट्र विधानसभा में अभी दो सौ सत्तासी सीटें हैं। सरकार बनाने के लिए बहुमत का जरूरी आंकड़ा एक सौ चौवालीस का है। महाविकास अघाड़ी की स्थिति पर अगर इस समय नजर डालें तो शिवसेना के छब्बीस, एन सी पी के तिरपन, कांग्रेस के चौवालीस, यानी कुल मात्र एक सौ तेईस विधायक इनके पास हैं। वहीं भाजपा के पास अगर बहुमत बनता है तो जिसमें भाजपा के एक सौ छह, शिवसेना के बागी उनतीस, निर्दलीय तेरह, ये कुल मिलाकर एक सौ अड़तालीस विधायक हो सकते हैं, जो बहुमत से चार अधिक होंगे। बता दें कि साल दो हज़ार उन्नीस के विधानसभा चुनाव नतीजों में भाजपा को एक सौ छह, शिवसेना को छप्पन, एन सी पी को तिरपन और कांग्रेस को चौवालीस सीटें मिली थी। भाजपा और शिवसेना चुनाव से पहले साथ थी और ऐसे में दोनों के पास बहुमत का आंकड़ा था। हालांकि गठबंधन टूट गया और भाजपा को सरकार बनाने के लिए चालीस सीटों की आवश्यकता थी। भाजपा ने अजीत पवार की मदद से सरकार बनाने की नाकाम कोशिश की थी। आखिर में शिवसेना ने एन सी पी और कांग्रेस के साथ मिलकर सरकार बनाई। एक और अहम बात यह है कि दल बदल कानून से बचने के लिए एकनाथ शिंदे को अपने साथ छत्तीस विधायकों को लाना होगा। महाराष्ट्र विधानसभा की अगर मौजूदा स्थिति की बात करें तो भाजपा के पास इस समय एक सौ छह, शिवसेना के पास पचपन, एन सी पी के तिरपन और कांग्रेस के चौवालीस, अन्य तीस, कुल यहां विधानसभा की दो सौ सत्तासी सीटें हैं।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.